अब मत करो समय बर्बाद, ना मिलेगा ये मौका बार बार। ज्वाइन करो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इस बार। अगर करते हो कोडिंग से प्यार तो सीखो एंगुलर जावा पाइथन इस बार। होगा आपका सपना साकार। ज्वाइन करो WAP Institute इस बार।
हेलो students, ये c++ का चैप्टर सेवन है। चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए। ये वीडियो देखा आपने software design pattern MVC and MVVM, जरूर देखिए इस वीडियो को। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। वैसे वो वीडियो आपको स्पेशल वीडियोज़ फॉर डेवलपर्स इस प्लेलिस्ट के अंदर दिख जाएगा। इस वीडियो में चार इंपॉर्टेंट टॉपिक को हमें समझना है। पहला inheritance, अगला बेस क्लास, डिराइव्ड क्लास और ये एक्सेस स्पेसिफायर, जिनमें से आप पब्लिक को जानते हो, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड, इनको समझना है। मतलब इन तीनों में क्या डिफरेंसेज है, कहाँ इस्तेमाल करना चाहिए आपको पब्लिक, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड, ये सारी जानकारी आप इस वीडियो में जानोगे। inheritance की सहायता से एक क्लास के प्रॉपर्टी और मेथड को किसी और क्लास में आप इस्तेमाल कर सकते हो बिना उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाए हुए। मतलब क्या हुआ, ये आपको कोड करके समझ में आएगा। देखिए मैंने यहाँ पे एक क्लास क्रिएट कर लिया वन के नाम से, पब्लिक डिक्लेयर कर दीजिए ताकि हम प्रॉपर्टीज़ को बाहर एक्सेस कर सके। मैंने एक प्रॉपर्टी बनाया एक्स के नाम से, मैं कोई डेटा असाइन कर देता हूँ इस तरह से। इसके बाद एक और क्लास बनाइए ज़रा, मैंने टू के नाम से क्लास बनाया। मुझे इस वन क्लास के अंदर से इस प्रॉपर्टी को एक्सेस करना है दूसरे क्लास में। पहला तरीका है कि मैं इस वन क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊं और ये प्रॉपर्टी एक्सेस कर लूँ। कैसे बनाएंगे ऑब्जेक्ट? वन क्लास की सहायता से कोई भी नाम डिफाइन कर देंगे ऑब्जेक्ट का, लेकिन ध्यान रखिए क्लास के अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट डायरेक्ट क्लास की बॉडी में नहीं बनेगा, या तो किसी फंक्शन के अंदर होगा नहीं तो कंस्ट्रक्टर के अंदर। जैसे ये ऑब्जेक्ट हमने डायरेक्ट क्लास के बॉडी में बनाया, लेकिन ये सिंटेक्स गलत है। अगर आपको ये ऑब्जेक्ट बनाना है तो सबसे पहले आपको कोई फंक्शन बनाना होगा, जैसे मैंने डेमो के नाम से फंक्शन बनाया और फिर इसके अंदर आप ऑब्जेक्ट को बना सकते हो किसी और क्लास का, या आप डेमो फंक्शन ना बनाओ, आप कंस्ट्रक्टर ऐसे बना लो, तो फिर इसके अंदर आप किसी अनदर क्लास के ऑब्जेक्ट को बना पाओगे। अब यहाँ जो ऑब्जेक्ट बना, डायरेक्ट उस ऑब्जेक्ट की सहायता से आप एक्स प्रॉपर्टी को एक्सेस कर सकते हो, क्योंकि एक्स प्रॉपर्टी पब्लिक है और वन क्लास का ऑब्जेक्ट जहां बनेगा उसकी सहायता से आपका एक्स प्रॉपर्टी एक्सेस हो जाएगा। टेस्टिंग कीजिए, मैंने सी आउट का इस्तेमाल किया और इसे प्रिंट करने का कोशिश किया। मेन फंक्शन के अंदर किसी न किसी का ऑब्जेक्ट बनाना होगा आपको।
वन या टू का? ये आपको डिसाइड करना है कि आप वन का बनाओगे या टू का। अगर आप वन का बनाओगे तो कोई मतलब नहीं रह जाएगा। हमें टेस्टिंग टू के माध्यम से करना है, क्योंकि टू जो है वो वन की सहायता से ऑब्जेक्ट बनाकर आपको रिजल्ट देगा। तो मेन फंक्शन के अंदर आप टू की सहायता से कोई ऑब्जेक्ट बना लो ऐसे। जैसे ही आप ऑब्जेक्ट बनाओगे, देखिए टू जो है उसके अंदर कंस्ट्रक्टर है, ये कॉल होगा और आपको रिजल्ट मिल जाएगा। रन कीजिए ज़रा। देखिए यहाँ पे एक छोटा सा वार्निंग आया, क्योंकि जो टू है उसके अंदर जो कंस्ट्रक्टर बना वो पब्लिक नहीं है, उसे पब्लिक करना होगा तभी मेन फंक्शन के अंदर डायरेक्ट वो कॉल हो पाएगा। तो पब्लिक करने के बाद ज़रा रन कीजिए, देखिए रिजल्ट आया वन टू थ्री फोर। तो ये एक कॉमन सा तरीका था जिससे किसी और क्लास के प्रॉपर्टी को आप एक्सेस कर सकते हो, या अगर इस क्लास में कोई फंक्शन होता तो उसे आप एक्सेस कर सकते हो ऑब्जेक्ट बनाकर। लेकिन एक और तरीका है इस क्लास के प्रॉपर्टी को एक्सेस करने का, inheritance. अगर उसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको इस वन क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि डायरेक्ट जो एक्स होगा उसे आप एक्सेस कर पाओगे। कैसे इस्तेमाल करेंगे inheritance का, इसको समझिए। मैंने क्लास टू को बिल्कुल खाली कर दिया। क्लास टू के नाम के बाद कॉलन का सिंबल देंगे, स्पेस देकर पब्लिक कीवर्ड की सहायता से जिस क्लास के कोड को एक्सेस करना है वो क्लास यहाँ देंगे। तो मुझे वन के अंदर से प्रॉपर्टी और मेथड एक्सेस करना है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो टू वाला क्लास होगा उसके बाद कॉलन का सिंबल दूंगा और पब्लिक कीवर्ड के साथ वन क्लास का डिक्लेरेशन यहाँ पे ऐसे कर दूंगा। इसी टेक्निक को कहा जाएगा inheritance. या आप ऐसे पढ़ोगे कि मैंने टू क्लास में वन क्लास को इनहेरिट किया। क्या फ़ायदा होगा इनहेरिट करने से? अब आप टू क्लास के अंदर इस वन क्लास से रिलेटेड कोई भी प्रॉपर्टी या मेथड एक्सेस कर पाओगे बिना ऑब्जेक्ट बनाए हुए। कैसे? आप सिंपली डायरेक्ट एक्स राइट कर सकते हो। अगर आपने एक्स राइट किया तो ऑलरेडी आपने वन को इनहेरिट करके रखा है टू क्लास में, तो वन के अंदर जो एक्स प्रॉपर्टी होगा वो एक्सेस हो जाएगा। टेस्टिंग करना है तो किसी फंक्शन के अंदर इसे रखना होगा या किसी कंस्ट्रक्टर के अंदर, तभी आप इसकी टेस्टिंग कर पाओगे। तो मैंने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बना लिया। कैसे बना कंस्ट्रक्टर? टू क्लास के अंदर टू नाम से फंक्शन हमने बनाया तो ये कंस्ट्रक्टर कहा जाएगा। सी आउट का इस्तेमाल कीजिए और एक्स को प्रिंट करने का कोशिश कीजिए। ये कंस्ट्रक्टर बाहर से तभी कॉल होगा जब आप इसे पब्लिक बनाओगे। तो यहाँ पे आप इस तरह से पब्लिक कीवर्ड का इस्तेमाल करो। अब देखिए इसी टू क्लास का मैंने ऑब्जेक्ट प्रिपेयर किया मेन फंक्शन में। जैसे ही ऑब्जेक्ट प्रिपेयर होगा इस टू क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा और सी आउट की सहायता से वो एक्स का वैल्यू प्रिंट होगा जो आपके वन वाले क्लास में था।
रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए रिजल्ट आया। एग्जामिनेशन में क्वेश्चन होगा inheritance क्या होता है, तो वहाँ बताएंगे कि inheritance ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का एक प्रिंसिपल है जो आपको एक क्लास के प्रॉपर्टी और मेथड को दूसरे क्लास में इस्तेमाल करने का अनुमति देता है बिना ऑब्जेक्ट बनाए हुए। ओके, तो ये एक प्रॉपर डेफिनेशन हो गया जो आपके इंटरव्यू में या आपके एग्जामिनेशन में आपको काम देगा। वैसे यहाँ पे अगर कोई फंक्शन आप बना लो, जैसे मैंने डेमो फंक्शन बनाया, आप एक काम करो डेमो फंक्शन में ही सी आउट की सहायता से एक्स के वैल्यू को प्रिंट कर दो। मुझे ये डेमो फंक्शन एक्सेस करना है, कैसे होगा? जैसे डायरेक्टली आपने एक्स को एक्सेस किया, डायरेक्टली आप डेमो फंक्शन को भी इस तरह से एक्सेस कर सकते हो, क्योंकि वन क्लास को आपने इनहेरिट किया टू क्लास में, तो वन का प्रॉपर्टी और मेथड दोनों एक्सेस होगा डायरेक्ट। अगर आप एक्स राइट करोगे डायरेक्ट तो एक्स एक्सेस होगा, अगर आप डेमो फंक्शन को कॉल करोगे तो डायरेक्ट आपका डेमो फंक्शन काम करेगा। रन कीजिए, देखिए अभी भी रिजल्ट आपको मिला। inheritance आपने समझा, बेस क्लास और डेराइव्ड क्लास के बारे में समझिए। बेस क्लास वो होगा जिसको आप इनहेरिट करोगे, जैसे वन को मैंने इनहेरिट किया तो वन कहलाएगा बेस क्लास, और जिसमें आप इनहेरिट करोगे जैसे वन को आपने टू में इनहेरिट किया तो इसे कहा जाएगा डेराइव्ड क्लास। मिटाइए जरा दोनों क्लास को यहाँ से। प्रीवियस वीडियो में आपने इनपुट और आउटपुट से रिलेटेड एक छोटा सा प्रोग्राम बनाया था, उसी प्रोग्राम को वापस बनाएंगे लेकिन inheritance के शब्दों में। पहला क्लास बनाइए यहाँ पे इनपुट के नाम से। इस क्लास के अंदर दो तीन प्रॉपर्टी को डिक्लेयर कर दीजिए, सारे प्रॉपर्टी को फिलहाल के लिए पब्लिक रखेंगे। पहला प्रॉपर्टी एक्स, फिर अगला प्रॉपर्टी डिफाइन कर दीजिए वाई, और अगला प्रॉपर्टी डिफाइन कर दीजिए जेड के नाम से। कंस्ट्रक्टर बना लेता हूँ मैं इनपुट की सहायता से, क्योंकि इनपुट क्लास के अंदर अगर कंस्ट्रक्टर बनाना है तो इनपुट के नाम से ही फंक्शन बनाना होगा। यूजर को एक मैसेज देना है आपको सी आउट की सहायता से। मैसेज दीजिए enter a first number, back slash N का इस्तेमाल कर लेंगे ताकि लाइन आपका ब्रेक हो जाए। जब यूजर फर्स्ट नंबर इनपुट करेगा तो उसे आपको एक्स में रखना है, इसीलिए सीन की सहायता से एक्स में रखेंगे। जब फर्स्ट नंबर आपका एक्स में चला जाएगा तो फिर अगले नंबर को प्राप्त करने के लिए यूजर को मैसेज देंगे। मैसेज में राइट कर देंगे एंटर सेकेंड नंबर। तो यहाँ ए राइट नहीं होगा, ए को हटाइए, यहाँ से भी ए को रिमूव कीजिए। जो सेकेंड नंबर इनपुट किया जाएगा उसे हमें वाई में रखना है। तो देखिए एक्स और वाई में आपका यूजर से इनपुट किया गया डेटा चला जाएगा। अब आप एक्स और वाई की एडिशन इस तरह से कर दो तो दो नंबर का एडिशन होकर जेड में जाएगा। सी आउट का अगर आप इस्तेमाल करोगे और जेड को प्रिंट करोगे तो अपने आप आपको रिजल्ट मिल जाएगा। लेकिन मैं चाहता हूँ रिजल्ट देने का काम कोई और क्लास करे, तो उसके लिए दूसरा क्लास बनाइए यहाँ पे आउटपुट के नाम से।
इसके अंदर एक कंस्ट्रक्टर बना लीजिए ज़रा। तो आउटपुट के अंदर आउटपुट के नाम से ही कंस्ट्रक्टर बनेगा। अब मुझे ये जेड एक्सेस करना होगा इस क्लास में। रिजल्ट तो जेड में है, जब तक आप जेड को एक्सेस नहीं करोगे तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो हम यहाँ पे इनहेरिट कर सकते हैं इनपुट क्लास को। कैसे? ये जो आउटपुट क्लास है यहाँ पे कॉलन का सिंबल देंगे और पब्लिक की सहायता से डिफाइन कर देंगे इनपुट क्लास। अब इनपुट क्लास का कोई भी प्रॉपर्टी हम यहाँ आउटपुट क्लास के अंदर इस्तेमाल कर पाएंगे। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, सी आउट की सहायता से यूजर को ऐसे मैसेज दोगे योर आंसर इज, इसके बाद जेड का इस्तेमाल करना है तो जेड को आप इस तरह से डिफाइन कर दो। तो ये जेड आपके आउटपुट क्लास का नहीं है बल्कि ये इनपुट क्लास का है। और इस जेड को एक्सेस करने के लिए हमने क्या किया, इस इनपुट क्लास को आउटपुट क्लास में इनहेरिट किया, अपने आप हमें रिजल्ट मिल जाएगा। ये कंस्ट्रक्टर बाहर से एक्सेस कर सके इसीलिए इसके पहले पब्लिक कीवर्ड को लगाइए। अब आपको सोचना है कि आप ऑब्जेक्ट आउटपुट का बनाओगे या इनपुट का। इस चीज़ को समझिए ज़रा सही से। आपने इनपुट को इनहेरिट किया आउटपुट में, मतलब ये हुआ कि जैसे ही आप आउटपुट की सहायता से ऑब्जेक्ट बनाओगे इनपुट का भी ऑब्जेक्ट ऑटोमेटिक बन जाएगा। जैसे ये रहा मेन फंक्शन, यहाँ पे मैं ओबीजे के नाम से ऑब्जेक्ट बनाता हूँ आउटपुट क्लास की सहायता से। तो आउटपुट में इनहेरिट करके आपने किसको रखा, इनपुट को। तो सबसे पहले इनपुट का ही ये ऑब्जेक्ट बनाएगा और जैसे ही ये इनपुट का ऑब्जेक्ट बनाएगा, देखिए गौर से, इनपुट क्लास के अंदर हमने कंस्ट्रक्टर बनाया था, पहले ये कंस्ट्रक्टर ही कॉल हो जाएगा। और जैसे ही ये पहले कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, यूजर को मैसेज आएगा कि आप first number second number input कीजिए। उनका जो फर्स्ट और सेकंड नंबर होगा वो ऐड होकर जेड में चला जाएगा। जब इस कंस्ट्रक्टर का काम खत्म हो जाएगा तब इस आउटपुट का आपका कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, क्योंकि देखिए आउटपुट के अंदर भी कंस्ट्रक्टर है और इनपुट वाले क्लास के अंदर भी कंस्ट्रक्टर है। तो पहले कौन सा कॉल होगा, पहले इनपुट का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, क्योंकि आपने इनपुट को इनहेरिट करके आउटपुट में रखा। तो जैसे ही आउटपुट का ऑब्जेक्ट बनेगा पहले इसी इनपुट का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। जब ये कंस्ट्रक्टर अपना काम खत्म कर लेगा तब इस आउटपुट का कंस्ट्रक्टर बनेगा और फिर आपको रिजल्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट से आपका दोनों काम हो जाएगा। यही ऑब्जेक्ट आपका इनपुट का भी कंस्ट्रक्टर कॉल करेगा और आउटपुट का भी। रन करके टेस्टिंग कीजिए, देखिए फर्स्ट नंबर मांगा गया, इसका मतलब इनपुट क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ। देखिए मैंने सेकंड नंबर इनपुट किया, रिजल्ट आया किसकी वजह से, आउटपुट वाले क्लास के कंस्ट्रक्टर की वजह से।
हो सकता है ये आपको समझ में नहीं आया हो, एक दो बार देखिए समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सेस स्पेसिफायर्स के बारे में समझेंगे। वीडियो समझ में आया तो लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए। अगर आप वेब डेवलपमेंट या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की ट्रेनिंग करना चाहते हो तो WAP Institute dot com पर विजिट कीजिए और हमारे सिलेबस को ज़रूर देखिए, क्योंकि हमारे सिलेबस में वो सारी चीज़ें इंक्लूडेड है जिससे आप बड़ा डेवलपर्स बन सकते हो। आप इजीली सीख जाओगे कि website, software, mobile application, cyber security, machine learning या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रेस्पेक्ट में काम करते कैसे हैं या सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में वर्क आप कैसे करते हो, इसकी सारी जानकारी आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग क्लासेस को ज्वाइन करके मिल जाएंगी। बेहतर जानकारी के लिए हमारे सेल्स टीम को कॉल कीजिए। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपके लिए बेनिफिशियल है, आप अपने कोर्स के फ़ी को ईजिली मंथली इंस्टॉलमेंट में पे कर पाओगे। WAP Institute की वीडियो को देखने के लिए और WAP Institute dot com पर विजिट करने के लिए आपका धन्यवाद।